प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र की ईएमडी टीम के अभिनव प्रयास से निर्बाध उत्पादन और विश्वसनीयता में बढ़ोतरी। आईईएमएस जूनियर सेक्शन में इथिक्स क्लब का शपथ ग्रहण एवं पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी दो में आज के व्यक्तित्व हैं उड़ीसा की मिट्टी का सुपुत्र वीर सुरेंद्र साई। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के ऊर्जा प्रबंधन विभाग की क्वालिटी सर्कल टीम ऊर्जा के एक अभिनव प्रयास से संयंत्र के प्रमुख उत्पादन इकाइयों में निर्बाध उत्पादन की बढ़ोतरी और उपकरण उपलब्धता सुनिश्चित करने में मदद मिली है। टीम ने आयरन एंड स्टील जोन और रोलिंग मिल साइड यूनिट्स में निर्बाध उत्पादन के लिए कम चाप नाइट्रोजन दो लाइन में संशोधन नामक एक परियोजना को सफलतापूर्वक कार्यान्वित किया। उल्लेखनीय है कि कई वर्षों से ऑक्सीजन प्लांट दो से ऑक्सीजन प्लांट एक तक एनबी 800 मुख्य low pressure nitrogen supply line बंद होने के कारण आयरन एंड स्टील जोन और रोलिंग मिल साइड को निर्बाध नाइट्रोजन की आपूर्ति के लिए ईएमडी को समस्या का सामना करना पड़ रहा था। साथ ही असंगत नाइट्रोजन आपूर्ति पाइपों के जीवन को प्रभावित करने के अलावा कई सुरक्षा समस्याओं को जन्म दे रही थी और ब्रेकडाउन का कारण भी बन रही थी। ऊर्जा क्वालिटी सर्कल टीम में शामिल S O S T Shri S K Panda, दोनों master technician Shri A N Behera और श्री जे आचार्य, दो S O A S T Sushri S Kumari और श्री टी ई राव ने समस्या का समाधान करने के लिए चुनौती अपने हाथों ली। टीम ने गहन विचार, मंथन और विश्लेषण के बाद गैस के वैकल्पिक स्रोत का लाभ उठाने के लिए दूसरे चरण के आधुनिकीकरण जोन पाँच एन बी चार सौ लो प्रेशर नाइट्रोजन लाइन को ऑक्सीजन प्लांट एक पुरानी एन बी आठ सौ लो प्रेशर नाइट्रोजन लाइन से जोड़ने के लिए एक कार्य योजना तैयार की। कार्य का पूर्ण सुरक्षा के साथ निर्धारित समय के भीतर सफलतापूर्वक पूरा किया गया। संशोधन को इंटरलॉक में शामिल किया गया और आवश्यक संशोधित एसओपी और एसएमपी भी तैयार किए गए। टीम ने परियोजना का प्रदर्शन करके हाल ही में आयोजित क्वालिटी सर्किल के चैप्टर स्तरीय सम्मेलन में उत्कृष्टता पुरस्कार जीता।
SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा संचालित Ispat English medium school sector 18 junior section के एथिक्स क्लब में 21 अक्टूबर को शपथ ग्रहण एवं पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित किया गया। महाप्रबंधक प्रभारी नगर सेवाएं श्री पी के दास समारोह के मुख्य अतिथि थे। RSP के महाप्रबंधक सतर्कता एवं एसीवीओ श्री मानस गुप्ता और महाप्रबंधक नगर सेवा शिक्षा श्री मनोज अग्रवाल भी उपस्थित थे। श्री दास ने स्कूल के 300 छात्रों को शपथ दिलाई, जिन्हें औपचारिक रूप से एथिक्स क्लब में शामिल किया गया था। उन्होंने पुरस्कार विजेताओं और अन्य सभी प्रतिभागियों को एथिक्स क्लब द्वारा आयोजित प्रतियोगिताओं में सक्रिय भागीदारी के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने आशा व्यक्त की कि मूल्यवर्धित शिक्षा प्रदान करने में शिक्षकों द्वारा किए गए प्रयास छात्रों को भविष्य में एक अच्छा इंसान बनाने में मदद करेगा। छात्रों को संबोधित करते हुए श्री गुप्ता ने छात्रों को मजबूत नैतिक मूल्यों के निर्माण के क्षेत्र में स्कूलों द्वारा किए गए प्रयासों की प्रशंसा की। उन्होंने बच्चों से शुरू से ही ईमानदारी और सत्यनिष्ठा को अपनाने की भी अपील की, ताकि आने वाले दिनों में कानून का पालन करने वाले नागरिक बन सके। श्री गुप्ता ने सत्यनिष्ठा की शपथ भी दिलाई। इस अवसर पर बोलते हुए श्री मनोज अग्रवाल ने एथिक्स क्लब के महत्ता पर बच्चों को समझाया। गणमान्यों ने नवयुक्त छात्रों को सदस्यता प्रमाण पत्र प्रदान किया। उन्होंने एथिक्स क्लब द्वारा पूर्व आयोजित विभिन्न प्रतियोगिताओं के पुरस्कार भी वितरित किए। प्रतियोगिता में चित्रकला, पेंटिंग, क्विज ऑन एथिक्स एवं एलोक्यूशन शामिल थे। कक्षा पाँच की छात्रा सुश्री अर्पिता साहू ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापन किया, जबकि कक्षा चार का छात्र मास्टर अनिश देहुरी ने समारोह का संचालन किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह दो के तहत SAIL Rourkela steel plant Orissa के स्वतंत्रता सेनानियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व है उड़ीसा की मिट्टी के सुपुत्र वीर सुरेंद्र साई। वीर सुरेंद्र साई उड़ीसा के इस महान भारतीय स्वतंत्रता सेनानी का जन्म 23 जनवरी 1809 को संबलपुर से लगभग 21 मील दूर एक छोटे से शहर खिंडा में हुआ था। सुरेंद्र साई जन्मजात विद्रोही और समझौता न करने वाले व्यक्तित्व थे। 1827 में महाराजा साई के निधन के बाद संबलपुर के सिंहासन के कानूनी रूप से हकदार सुरेंद्र साई के लिए ब्रिटिश शासन अस्वीकार्य योग्य था। वे छोटी उम्र से ही ब्रिटिश राज के खिलाफ थे, जिसने इनकी क्रांतिकारी भावना को जन्म दिया। 1827 में अंग्रेजों के खिलाफ उनका विद्रोह सिपाही विद्रोह से बहुत पहले हुआ था। तब वे सिर्फ 18 वर्ष के थे। सुरेंद्र साई ने क्षेत्र के दबे कुचले लोगों का समर्थन किया। सुरेंद्र साई का एकमात्र उद्देश्य संबलपुर से अंग्रेजों को खदेड़ना था। Major Foster, captain L Smith और अन्य जैसे शानदार जनरलों को पश्चिमी उड़ीसा में उनके नेतृत्व में विद्रोह पर मोहर लगाने के लिए संबलपुर लाया गया था, लेकिन कुछ भी ब्रिटिश मुक्त उड़ीसा के लिए उनके जुनून को दबा ना सका।
उनका क्रांतिकारी करियर अठारह तक जारी रहा, जब उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया और उसके बाद भी अठारह में आखिरकार उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इस दौरान उन्हें 17 साल के लिए हजारीबाग जेल में कैद का सामना करना पड़ा। अपनी अंतिम गिरफ्तारी के बाद उन्होंने असीरगढ़ पहाड़ी इलाके में 19 साल की अपनी हिरासत सहित और 20 साल तक सेवा की, जहां उन्होंने वर्ष अठारह में अंतिम सांस ली। आज के हिंदी समाचार में बस इतना ही। नमस्कार।